बिहार में एक पे एक कमाल की घटनाएं होती रहती है। जी हाँ दोस्तों, एक बजे रात में आंधी आता है और 1710 करोड़ की लागत से बन रहा पुल जमींदोज हो जाता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सुल्तानगंज में गंगा नदी पर बन रहे इस पुल के बारे में, जो पुल खगड़िया और भागलपुर को जोड़ती है और अचानक ही रात में एक बजे में आंधी आता है और उस आंधी से इस पुल का 100 फीट लंबा हिस्सा गिर जाता है। यह पुल कहा जाता है कि सुपर स्ट्रक्चर पुल बनाया जा रहा है और इस पुल को 2015 में इस पुल को बनाने की शुरुआत की गई और इसमें जो कुल लागत है वो 1710 करोड़ लागत से यह पुल बनना है। यह पुल बनाने का काम SP Singla construction limited company द्वारा किया जा रहा है और आश्चर्य की बात है कि इतनी बड़, इतना बड़ा प्रोजेक्ट और एक आंधी में यह पुल जो है वो धाराशायी हो जाता है और इससे यह स्पष्ट होता है कि बिहार सरकार और भारत सरकार की जो ये कार्य है इसमें कि, किस प्रकार से अनियमितता बढ़ता जा रहा है। बता दूं दोस्तों कि स्थानीय विधायक ने कहा है कि इस संबंध में उन्होंने सूचना मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को दे दिया है और जल्द ही इस पर जांच बिठाया जाएगा कि आखिर इतने बड़े प्रोजेक्ट में किस प्रकार की लापरवाही बरती जा रही है कि 1710 करोड़ की लागत से बनने वाला पुल महज एक आंधी से धाराशायी हो जाता है। the democratic mirror के लिए हिमांशु कुमार झा की बिहार से यह खास रिपोर्ट। धन्यवाद।